रहिमाबाद में संपन हुई बौद कथा मुख्य अतित के रूप में पहुचे समता सैनिक दल के जिला देक्ष डॉक्टर सुधीर कुमार आपको बताते चले रहिमाबाद में चल रही पांच दिवसी बौद कथा कुर्वार को भंडारे के साथ संपन हुई मुख्य अतित के रूप में पहुचे समता सैनिक दल के जिला देक्ष डॉक्टर सुधीर कुमार राजवनसी ने लोगों को नसा मुक्त समाज बनाने की सपद दिलाई यो सिछा के प्रति चागरुक किया डॉक्टर ने कहा कि सिक्षा वा सेरिनी का दूध है जो पिएगा वो दहरेगा इस दौरान करीब 20 लोगों ने जिला अधक्ष से प्रभावित होकर नसा छोड़ने की सपत ली इस मौके पर बेचेलाल, राम नरेश, मनोहर, शिवकुमार गुपता, जिलाप पंचायत अधक्ष प्रतिनिदी, इंदरपाल चोधरी, जिलाप पंचायत सदस्थी, जितंदर गौतम, जिलाप पंचायत सदस्थी, रामसरन, बबली रावत, सुसील कुमार, अंकुल, कुल्दीब बौध, उमेश गौतम, वरिष्ट पाद्यक्ष, संगम बौध, प्रधान महा सच्यू, पूजा गौतम, बलाक कमांडर मसरेटा, आदिस सम्मानित लोग मौजूद रहें कि आज हम, हमारे साथ आप बोलेगे, हम सभी भारत के मौन लिवासी, भारत के सम्मिधान को, यहां पे उपस्तित, समी जनता, जनारगान, और समी अल्वाकोत बीच में, इस अम्मेटकर मर्च से, यह सपत ग्राण करते हैं, कि आज के बाद, किसी भी प्रकार, नसीले प्रारत का सेवन नहीं करेंगे, अतार, किसी भी प्रकार का, नसा नहीं करेंगे,